जय हिंद मित्रों, स्वागत है आपका the N P में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, तो हमारे सभी व्यूअर्स को या उनसे संबंधित सभी महिलाओं को हमारी ओर से, the N P की ओर से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। मित्रों, आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर हम आपके लिए महिलाओं से संबंधित कुछ कीर्तिमान महिलाओं के नाम लेकर आए हैं, जिनके विषय में आप सभी को सुनना और जानना चाहिए। तो सबसे पहला नाम है आनंदीबाई गोपालराव जोशी का, जिनके बारे में अभी मैंने हाल ही में ट्वीट भी किया था, क्योंकि हाल ही में इनकी डेथ एनिवर्सरी भी थी। तो ये हैं भारत की प्रथम महिला फिजिशियन और संयुक्त राज्य अमेरिका की यात्रा करने वाली भी यह पहली महिला हैं। अगली हैं रोशनी शर्मा। अभी हाल फिलहाल में ही रोशनी शर्मा पहली महिला बनी हैं जिन्होंने कन्याकुमारी से कश्मीर तक बाइक राइडिंग की है। अगली है शीला डावरे, जो कि देश की पहली महिला ऑटो रिक्शा चालक बन गई, जब उन्होंने पहली बार वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में पुरुष प्रधान क्षेत्र में कदम रखा था। इसके बाद अगला नाम है Arunima Sinha का, जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम अपंग महिला बनी, जिनके विषय में मैंने वीडियो भी बनाया है। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर देख भी सकते हैं। दो हज़ार ग्यारह में इनके साथ बहुत ही दर्दनाक हादसा होने के कारण इन्होंने अपना पैर खो दिया था। अगली है रीता फारिया पावेल, जो कि एक भारतीय मॉडल, डॉक्टर और ब्यूटी क्वीन हैं। उन, उन्होंने मिस वर्ल्ड उन्नीस सौ छियासठ का खिताब जीतकर यह खिताब जीतने वाली पहली एशियाई महिला बनी। वह एक डॉक्टर के रूप में क्वालिफाई करने वाली पहली मिस वर्ल्ड विजेता भी बनी। अगली है आरती साहा। आरती साहा वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में अंग्रेजी चैनल पर तैरने वाली पहली भारतीय और एशियाई महिला बनी। वह उन्नीस सौ साठ में पद्मश्री से भी सम्मानित होने वाली पहली महिला खिलाड़ी भी बनी। अगली है मिताली राज, जिन्हें आप सब जानते होंगे, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में वेलिंगटन में दो हज़ार चौदह में न्यूजीलैंड के खिलाफ दोहरा शतक बनाने वाली पहली महिला बनी। ऐसा करने वाली वह दुनिया की भी प्रथम महिला हैं। अगली है मदर टेरेसा, जिनसे आप सब भली भांति ही परिचित होंगे। उन्नीस सौ उन्यासी में नोबेल पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी मदर टेरेसा। इन्होंने अपना सारा जीवन सामाजिक कार्यों में लगा दिया। अगली हैं इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी को तो कौन नहीं जानता, वह भारत की पहली और अभी तक की आखिरी महिला प्रधानमंत्री हैं, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत रत्न पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला बनी। अगली हैं प्रतिभा पाटिल। इनके बारे में भी आप सभी जानते होंगे, जो कि दो हज़ार सात में भारत की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। अगली हैं कल्पना चावला, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध अंतरिक्ष यात्री हैं।
उन्नीस सौ सतहत्तर में अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला बनी कल्पना चावला। अगली हैं किरण बेदी, इन्हें भी कौन नहीं जानता। उन्नीस सौ बहत्तर में भारत की प्रथम महिला अधिकारी बनी किरण बेदी। अगला नाम है जस्टिस एम फातिमा बीबी का, जो कि पहली महिला न्यायाधीश बनी, जिन्हें उन्नीस सौ नवासी में भारत के सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त किया गया था। इनके अतिरिक्त हिमा दास, नीरजा भनोट, सानिया मिर्जा, साइना नेहवाल, सरला ठकराल, मैरी कॉम, बछेंद्री पाल, दुर्गा बनर्जी जैसी बहुत सी महिलाओं ने अलग-अलग क्षेत्रों में मिसाल कायम की है। बहुत ही अफसोस की बात है कि इतनी मिसालें बनने के बावजूद भी औरतें आज भी पीछे हैं। कितनी अजीब बात है, पुरुष प्रधान क्षेत्रों में कदम रखने वाली महिलाएं आज भी उन क्षेत्रों में कदम नहीं रख पाती हैं जहां पर महिलाओं ने अच्छे अच्छे कीर्तिमान स्थापित किए हुए हैं। इतने सारे नाम गिनाने के बाद चलिए अब आपको हम कुछ और चीज़ें भी गिनाते हैं, जिसमें पहला है दिल्ली गैंग रेप केस दो हज़ार बारह, दूसरा है मुंबई रेप केस दो हज़ार तेरह, तीसरा है राणाघाट रेप केस दो हज़ार पंद्रह, चौथा है कठुआ रेप केस दो हज़ार अठारह, पांचवा है उन्नाव रेप केस दो हज़ार सत्रह और ऐसे पता नहीं कितने रेप केसेस हर समय, हर सेकेंड, हर मिनट इंडिया में आते रहते हैं। और ना ही सिर्फ इंडिया में, चूँकि आज InternationalWomensDay है तो आज हम इंटरनेशनल तौर पे अगर बात करें तो पूरी दुनिया में न जाने कितने रेप केसेस आते रहते हैं। और सिर्फ रेप केसेस की बात क्यों करें, सेक्सुअल असॉल्टमेंट, डोमेस्टिक वायलेंस जैसे और भी बहुत सारे केसेस हैं जो हर समय हर समय महिलाओं के खिलाफ दर्ज किए जाते हैं और होते रहते हैं। एन सी आर बी की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार उन्नीस में महिलाओं के खिलाफ अपराधों के चार लाख से अधिक मामले सामने आए हैं। एन सी आर बी के अनुसार बत्तीस हज़ार तैंतीस बलात्कार के मामले दर्ज हुए, अर्थात हर दिन अट्ठासी बलात्कार के मामले सामने आए हैं और यह महिलाओं के खिलाफ अपराधों का सिर्फ दस प्रतिशत है। अभी हाल ही में आए निर्भया केस के परिणामों से यह अंदाज़ा लगाया गया था कि शायद अब महिलाओं के खिलाफ होने हो रहे अपराधों में कुछ कमी आएगी, परंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि अपराध बढ़ते ही चले जा रहे हैं। शायद ये उस गैप के कारण हो रहा है जो न्याय मिलने में अपने भारत में हमेशा ही लग जाता है और उस गैप के बीच में न जाने कितने सारे नए केस और बन जाते हैं।
इन सब के बाद भी हम अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं महिलाओं के सम्मान के लिए। मित्रों, हमारे देश में नेता लोग महिलाओं को लेकर भाषण तो बहुत ही देते हैं, लेकिन उनके अंदर महिलाओं को लेकर सम्मान कितना है ये एक आध बार उनकी अभद्र टिप्पणी से सामने आ ही जाता है। और इससे भी ज़्यादा शर्मनाक बात यह है कि महिला नेत्री विपक्षी पार्टी के नेता द्वारा की गई अभद्र टिप्पणी का बहुत ही विरोध करती हैं, लेकिन अपने अपनी पार्टी के नेता द्वारा की गई टिप्पणियों का उन्हें कोई असर नहीं पड़ता है। विरोधियों को लेकर के तो बहुत बड़े बड़े महिलाओं के सम्मान की डींगे हाँकती हैं, लेकिन जब अपने पार्टी की बात आती है तो चुप बैठ जाती हैं, भूल जाती हैं कि वो भी एक महिला है। और हमें लगता है कि जब तक जब तक महिलाएं खुद एक नहीं होंगी, जब तक औरतें खुद एक नहीं होंगी, हम सब खुद साथ नहीं आएंगे, तब तक ये समस्या हल नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी बातें ज़्यादातर लोगों तक पहुंच पाए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।